Hello friends, welcome to online study with Bhawna. Friends, ये वीडियो January-February मंथ के current affairs का पार्ट टू है। इससे पहले हमने current affairs का पार्ट वन किया था, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है सभी एग्जाम के लिए, इसलिए वीडियो को एंड तक देखें और वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब करें। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में भारत में निमोनिया की पहली स्वदेशी वैक्सीन लॉन्च की है। निमोनिया की पहली स्वदेशी वैक्सीन लॉन्च की है, जिसका नाम है, उसका नाम है न्यूमोसिल, और इसे पुणे स्थित Serum Institute of India C I I ने इसको लॉन्च किया है। लेकिन उन्होंने यह अकेले नहीं किया है, उनके साथ उनके साथ P A T H, P A T H और बिल एंड मेलिंडा फाउंडेशन ने इनका सहयोग किया था। इन्होंने मिलकर इसको लॉन्च किया है। वहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन व्यक्ति हाल ही में नए उप चुनाव आयुक्त नियुक्त किए गए हैं? तो कौन है वो? वो है उमेश सिन्हा। उमेश सिन्हा जो है वो नए चुनाव आयुक्त नियुक्त किए गए हैं। इससे पहले जो उमेश सिन्हा है वो उत्तर प्रदेश कैडर के वर्ष 1986 के आई ए एस अधिकारी भी रह चुके हैं। अब ये सेवानिवृत्त हो गए थे वहाँ से और अब ये उप चुनाव आयुक्त नियुक्त किए गए हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन हाल ही में जम्मू कश्मीर व लद्दाख के नए चीफ जस्टिस बने हैं? तो ये बने हैं जस्टिस पंकज मित्तल। जस्टिस पंकज मित्तल जो हैं वो गीता मित्तल के सेवानिवृत्त होने के बाद राष्ट्रपति के आदेश से जो है वो जस्टिस पंकज मित्तल को संयुक्त जस्टिस नियुक्त किया गया है। संयुक्त कहाँ का? जम्मू कश्मीर और लद्दाख का इनको चीफ जस्टिस नियुक्त किया गया है राष्ट्रपति के आदेश के अनुसार। और जो पंकज मित्तल हैं उनकी जगह पे किसका तबादला हुआ है? उनकी जगह पे राजेश बिंदल। उनकी जगह पे पहले जब गीता मित्तल सेवानिवृत्त हुई तो उनकी जगह पे थे राजेश बिंदल, जो एक कार्यकारी जस्टिस थे, और फिर पंकज मित्तल के आते ही उनका तबादला हो गया और उन्हें भेज दिया गया कोलकाता हाई कोर्ट में जज जज के पद पे उन्हें भेजा गया। किस राज्य की सरकार ने हाल ही में ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीतने वाले खिलाड़ियों को तीन करोड़ रुपए देने की घोषणा की गई है? तो ये किसने किया है? ये किया है राजस्थान सरकार ने। राजस्थान सरकार ने ओलंपिक, एशियाई और राष्ट्रमंडल खेलों में पदक जीतने वाले खिलाड़ियों को इनाम की राशि को बढ़ाने का फैसला किया है। पहले इनकी इन्हें राशि मिलती थी 75 लाख, लेकिन अब कितनी राशि इनको देने का फैसला किया गया है? तीन करोड़ रुपए देने की इनको घोषणा की है, ये राजस्थान सरकार ने किया है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने मृत्युदंड की सज़ा को समाप्त किया है? तो ये किया है कजाकिस्तान ने। कजाकिस्तान में कजाख राष्ट्रपति ने एक संसदीय कानून पर हस्ताक्षर किए हैं कि अब मृत्युदंड जो है उसकी सज़ा को समाप्त कर दिया जाए। ये कानून इन्होंने 2003 में बनाया था, लेकिन फिर भी अदालतों में जो कुछ अपराधी होते थे उन्हें असाधारण परिस्थितियों में मौत की सज़ा दी जाती थी, लेकिन अब इसको बिल्कुल बंद कर दिया गया। ओके, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है? तो किसे किया गया है? ये किया गया है अरूप कुमार गोस्वामी को। अरूप कुमार गोस्वामी इससे पहले सिक्किम उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के पद पर भी रह चुके हैं। और जो अरूप कुमार गोस्वामी हैं वे जे के महेश्वरी की जगह लेंगे, जिन्हें अब सिक्किम भेज दिया गया है। अरूप कुमार गोस्वामी महेश जे के महेश्वरी की जगह लेंगे और उन्हें अब सिक्किम स्थानांतरित कर दिया गया है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन पुरुष टेस्ट मैच में अंपायरिंग करने वाली प्रथम महिला बनी है? ये बनी है क्लेयर पोलोसाक। सात जनवरी 2021 को भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच सिडनी क्रिकेट ग्राउंड में शुरू हुए तीसरे टेस्ट मैच में क्लेयर पोलोसाक अंपायरिंग करने वाली प्रथम महिला बन गई हैं। इससे पहले उन्होंने वनडे मैच में भी पुरुष पुरुष वनडे मैच में भी इन्होंने अंपायरिंग की है अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में। और वो मैच हुआ था किसके बीच में? ये हुआ था नामी नामीबिया और ओमान के बीच में। ओमान ओमान और नामीबिया के बीच में इसमें भी इन्होंने अंपायरिंग की है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस बैंक ने हाल ही में सेना के जवानों के लिए शौर्य सैलरी अकाउंट लॉन्च किया है? तो किस बैंक बैंक ने किया है? ये किया है बंधन बैंक ने। बंधन बैंक ने आर्मी के साथ एक एमओयू पर हस्ताक्षर किया है, जिसमें एक अकाउंट इन सैनिकों को जीरो बैलेंस पे अकाउंट खोला जाएगा और एक लाख रुपए से ज़्यादा की राशि पर छः प्रतिशत तक इनको ब्याज मिलेगा। तो बहुत सारी सुविधाओं के साथ ये बंधन बैंक ने शौर्य सैलरी अकाउंट लॉन्च किया है सेना के जवानों के लिए। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? प्रतिवर्ष हिंदी दिवस मनाया जाता है दस जनवरी को। और प्रथम हिंदी दिवस कब मनाया गया था? ये मनाया गया था 2006 में। 2006 में हिंदी दिवस मनाया गया था। और प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन ये प्रथम विश्व हिंदी दिवस है और हिंदी सम्मेलन हुआ था 10 जनवरी उन्नीस सौ पचहत्तर को नागपुर में आयोजित किया गया था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री माधव सिंह सोलंकी का चौरानवे वर्ष की उम्र में निधन हुआ है? तो ये गुजरात के पूर्व मुख्यमंत्री हैं और कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता थे माधव सिंह सोलंकी। इनका चौरानवे वर्ष की उम्र में निधन हो गया था। सोलंकी गुजरात राज्य में चार बार मुख्यमंत्री रहे हैं और ये एक बार यह भारत के विदेश मंत्री भी रह चुके हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रसिद्ध व्यक्ति गुलाम मुस्तफ़ा खां का निधन हुआ है, वे कौन थे? तो गुलाम मुस्तफ़ा खां कौन थे? गुलाम मुस्तफ़ा खां एक संगीतकार थे और इनका निधन हुआ 89 वर्ष में। 89 वर्ष की उम्र में इनका निधन हुआ। गुलाम मुस्तफ़ा खान को साल 1991 में इनको पद्मश्री, 2006 में इनको पद्म भूषण और 2018 में फिर से इनको पद्म भूषण से नवाजा गया था और इनको संगीत नाटक अकादमी अवार्ड से भी इनको सम्मानित किया गया है। ओके, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किसे भारत का पहला कोविड नाइन्टीन का टीका लगा है? तो पहला कोविड नाइन्टीन का टीका किसे लगा है? सफाई कर्मचारी मनीष कुमार को भारत में कोरोना वायरस का पहला टीका लगाया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश भर में कोरोना से जंग लग के लिए टीकाकरण अभियान की शुरुआत की और इसके बाद दिल्ली के एम्स में भारत का पहला कोरोना टीका दिया गया। तो फर्स्ट कोविड नाइन्टीन का टीका लगा है मनीष कुमार को। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य की सरकार ने ड्रैगन फ्रूट का नाम बदलकर कमलम फ्रूट किया है? तो किस राज्य की सरकार ने किया है? ये गुजरात राज्य की सरकार ने किया है। गुजरात के मुख्यमंत्री विजय रूपाणी ने ड्रैगन फ्रूट का नाम बदलकर क्या कर दिया है? कमलम फ्रूट कर दिया है। और फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि ड्रैगन दुनिया भर में जो ड्रैगन फ्रूट के नाम से जो फल प्रसिद्ध है, गुजरात में अब उसका नाम क्या लिया जाएगा? कमलम फ्रूट लिया जाएगा। और क्यों लिया जाएगा? गुजरात की सरकार का ने फैसला किया है कि इस फ्रूट में ड्रैगन शब्द होना ही, इस मतलब इस फ्रूट में ड्रैगन शब्द का इस्तेमाल ही गलत है, इसलिए उन्होंने इसका नाम बदल के कमलम फ्रूट कर दिया है। ओके, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन गणतंत्र दिवस परेड में शामिल होने वाली पहली महिला फाइटर पायलट बनी है? तो वो बनी है भावना कांत। भावना कांत तीसरी ऐसी महिला है, तीसरी ऐसी महिला है जिन्होंने फाइटर पायलट स्क्वाड में शामिल किया गया है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में हुई घोषणा के मुताबिक किस राज्य में भारत का पहला श्रम आंदोलन संग्रहालय खुलेगा? तो ये खुलेगा हाल ही की घोषणा के अनुसार विश्व श्रम आंदोलन के इतिहास में ये भारत का पहला श्रम आंदोलन संग्रहालय होगा और ये होगा केरल में। केरल के कहाँ पे होगा ये? केरल के होगा ये अलप्पुझा में। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराष्ट्र सरकार ने हाल ही में गोरेवाड़ा चिड़ियाघर का नाम बदलकर किनके नाम पे रखा है? तो महाराष्ट्र सरकार ने नागपुर में स्थित गोरेवाड़ा अंतर्राष्ट्रीय चिड़ियाघर का नाम बदलकर बाला साहेब ठाकरे गोरेवाड़ा अंतर्राष्ट्रीय प्राणी उद्यान कर दिया है और ये लगभग यह उद्यान 2000 हेक्टेयर भूमि पर फैला हुआ है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन व्यक्ति हाल ही में सोमनाथ मंदिर ट्रस्ट के नए अध्यक्ष बने हैं? तो ये बने हैं नरेंद्र मोदी। नरेंद्र मोदी से पहले मोरारजी देसाई जो हैं वो सोमनाथ मंदिर ट्रस्ट के अध्यक्ष रह चुके हैं। तो नरेंद्र मोदी दूसरे ऐसे प्रधानमंत्री हैं जिन्होंने इस मंदिर न्यास का अध्यक्ष जिन्हें नियुक्त किया गया है। ओके, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय रेलवे ने हाल ही में हावड़ा कालका मेल ट्रेन का नाम बदलकर क्या रखा है? तो ये रखा है नेताजी एक्सप्रेस। नेताजी सुभाष चंद्र बोस की 125वीं जयंती से पहले हावड़ा कालका मेल ट्रेन का नाम बदलकर नेताजी एक्सप्रेस कर दिया गया है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने अपने पहले ऑनलाइन युवा रेडियो स्टेशन युवा radio station radio hills Youngistan का दिल की शुरुआत की है? तो ये की है हिमाचल प्रदेश सरकार ने। हिमाचल प्रदेश सरकार ने ऐसा इसलिए किया है ताकि राज्य की संस्कृति और परंपरा को बढ़ावा दिया जाए और यह ऑनलाइन रेडियो एंड्रॉयड फ़ोन के साथ साथ एप्पल फ़ोन पर भी उपलब्ध रहेगा। रेडियो स्टेशन रेडियो हिल्स, यहाँ पे हिल्स होगा आधा ल, हिल्स यंगिस्तान। ओके, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रसिद्ध व्यक्ति नरेंद्र चंचल का निधन हुआ, वह थे? तो नरेंद्र चंचल कौन थे? नरेंद्र चंचल एक मशहूर भजन गायक थे और 80 वर्ष की उम्र में उनका निधन हुआ। प्रसिद्ध ये बहुत ज़्यादा इन्होंने भजन गाए हैं, भजनों के साथ साथ इन्होंने हिंदी फिल्मों में भी गाने गाए हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भारतीय गणितज्ञ को वर्ष 2021 का माइकल एवं शीला हेल्ड पुरस्कार मिला है? तो ये किसे मिला है? ये मिला है निखिल श्रीवास्तव को।
निखिल श्रीवास्तव के साथ साथ दो और लोगों को ये मिला है। पहले तो मिला है कैलिफोर्निया विश्वविद्यालय के निखिल श्रीवास्तव को, दूसरा मिला है इकोल पॉलिटेक्निकल फेडरल लासेन के एडम मार्क्स को और येल विश्वविद्यालय के डैनियल एलन स्पीलमैन को। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य की सरकार ने हाल ही में बालिकाओं के लिए पंख अभियान की शुरुआत की है? तो राष्ट्रीय बालिका दिवस 24 जनवरी 24 जनवरी को को मध्य प्रदेश सरकार, मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने बालिकाओं के लिए पंख अभियान की शुरुआत की है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कितने बच्चों को राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2021 मिला है? तो ये, ये राष्ट्रीय बाल पुरस्कार मिला है 32 बच्चों का चयन इसमें हुआ है। और ये जो पुरस्कार है ये कला, संस्कृति और भिन्न भिन्न श्रेणियों में ये दिया जाता है। 26 जनवरी 2021 को पूरे भारत में कौन सा गणतंत्र दिवस मनाया गया? तो ये मनाया गया बहत्तरवां गणतंत्र दिवस। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में हुई घोषणा के अनुसार कितनी हस्तियों को पद्म सम्मान 2021 मिला है? तो ये मिला है 119 लोगों को। इसमें पद्म विभूषण सात लोगों को, पद्म भूषण 10 लोगों को और 102 लोगों को पद्मश्री पुरस्कार मिला है। हाल ही में कौन दो एक्सप्रेसवे पर हवाई पट्टी वाला भारत का पहला राज्य बन गया है? तो ये कौन सा राज्य बना है? ये बन गया है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश दो हवाई, दो एक्सप्रेस पे हवाई पट्टी वाला पहला राज्य बन गया है। और इसकी हेल्प से क्या होगा, जो फाइटर प्लेन्स होंगे वो जैसे आपातकालीन स्थितियों में भी उनकी लैंडिंग हो जाएगी बिल्कुल आसान तरीके से। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस व्यक्ति को हाल ही में वर्ष 2021 का सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार मिला है? तो किसे मिला है ये वर्ष 2021 का सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार किसे मिला है? ये मिला है राजेंद्र भंडारी को। राजेंद्र भंडारी को ये मिला है और ये तेईस जन ट्वेंटी थ्री जनवरी को ये घोषित किया गया। हाल ही में जारी वर्ष 2020 के भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो ये मिला है भारत को छियासीवां स्थान। इसमें जो जिसको जो जीरो नंबर पे है वो सबसे भ्रष्ट और जो सौवें नंबर पे है वो सबसे साफ माना गया है।
इसमें जीरो से लेकर हंड्रेड तक पैमाने का उपयोग किया जाता है, जिसमें सौ हंड्रेड स्कोर वाले को बिल्कुल साफ माना जाता है और जीरो वाले को सबसे भ्रष्ट माना जाता है। और भारत जो है वो चालीस अंकों के साथ छियासी में स्थान पे है। और इसमें कितने देश होते हैं? इसमें एक सौ अस्सी देश हैं। तो एक सौ अस्सी देशों में भारत जो है वो छियासी में स्थान पे है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन व्यक्ति हाल ही में एशियाई क्रिकेट परिषद का के युवा अध्यक्ष बने हैं? तो एशियाई क्रिकेट परिषद के युवा अध्यक्ष बने हैं जैसा। जैसा जो है वो थर्टी टू ईयर के हैं और ये इन ये किसकी जगह लेंगे? ये बंगा बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड के मुख्य नजमुल हसन की जगह लेंगे। कौन व्यक्ति हाल ही में कजाकिस्तान में भारत के अगले राजदूत नियुक्त किए गए हैं? तो ये किए गए हैं शुभदर्शनी त्रिपाठी। उन्नीस सौ चौरानवे बैच के आईएएस अधिकारी शुभदर्शनी त्रिपाठी को कजाकिस्तान गणराज्य में भारत के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है। तो फ्रेंड्स, आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है और अच्छी लगी है तो लाइक करें, शेयर करें। Thank you, keep watching.